पलवल जाट धरमशाला में आईजित बैठक में वक्ताओं ने कहा कि हमारी बुजर्ग पीड़ी हमें जो विरासत सौंप कही थी हमें उसकी रक्षा करना भी भारी पड़ रहा है जिस समाज ने प्रदेश और देश की रक्षा करने और पेट भरने में अथा योगदान दिया है उस समाज के युवाओं का एक वर्ग भटक कर बद्नामी का कारण बन रहा है वक्ताओं ने ये भी कहा कि समाज का युवाओं इसके लिए दोशी नहीं है बलकि हम स्वैम दोशी हैं क्योंकि हम अपने बच्चों का पालन पोशन धंग से नहीं कर रहे हैं और नाहीं उनकी तरफ कोई ध्यान दे रहे हैं हम उन्हें संसकार एक शिक्षा देनी की बजाए उन्हें नयतिक पतन की ओर धकेल रहे हैं हमें अपनी युवापीड़ी को बैठने से बचाने के लिए हर संभव प्रयास करने होंगे इस अफसर पर निर्ने लिया गया कि समाज के प्रबुद लोगों की कमेटियां बना कर गाउं गाउं जाकर अभियान चलाया जाए युवापीड़ी को अपने साथ जोड़कर उन्हें संसकारवान बनाई जाने का प्रयास किया जाए बैठा की अधश्ता जाट एक कमंच के प्रधान जगदिश देवतिया ने की खबरी पालों के हिसाब से पालों के लोगों से बात करेंगे और फिर पालों के हिसाब से आगे बढ़ाएंगे और गामों में जाके हर गाम में दो चार चौपालों पर जाकर उनको समझाएंगे कि जो छोटे बच्चे हैं उन्हों बद्यान नहीं दिया जा रहा कि अगर उ उम्मीद है कि बात सपल हो जाई आज जो मीटिंग हुई उसमें इस बात पर विचलता वैक्टी नहीं है कि आपर युगा उपली जो बढ़ा करी है किन कारणों से बढ़ा किया गया है यह भी विचार किया है कि आज की डेट में मालों बच्चे पढ़ने वेज दिये उन्हों कि मावाप उन्हों पर सोच लेते हैं कि साथ बज़े गए पांच बज़े वापिस आ जाएंगे यह नहीं देखते कि कहां पर गए कहां है कैसे अगर उन्हों को ध्यान दिया जाए तो मेरे अंदाजे से दुनिया में ऐसा कोई काम नहीं है कि अगर पूरा नहीं होगा अगर मेहनत की जाए तो उसी बात को देखते हुए आज जो पंचात बलाई है और इसके बाद हर पाल के हिसाब से पंचात बलाएंगे और पूरे इस अपने हर्याना लेवल पर इसको लाने की उम्मिद है और किया है और यहां से हम उनके सदार के लिए कमेटी बनाएंगे जो गामों में जाएंगी और उन लोगों से बात करेंगे भी आप लोग का क्या बेचार है इस पर हम जो है इस वात को आज सर्सां सिर्जा नेकि ऐक है एक है गामय जाना सेरों जाना गलियों में अन ये बहुत बड़ी कुरूती देश के अंदर फैली हुई है और ऐसा ही जो है सराप के अंदर है लोग गलियों में जो हना लोग बच्चे जो आज कर लिके 14 साल ते और 25 साल तक के बच्चा जो बीच का बच्चा है वो सड़कों घड़ा के दारू पी रहा है तो इसके लिए इ इसको रोकने के लिए हमने कदम उठाया है